Hello and welcome to Education Guruji. आज का हमारा टॉपिक है पशुपालन। जैसा कि आपको पता है कि Haryana police का syllabus बदल चुका है और उसमें पशुपालन को जोड़ दिया गया है, इसलिए हम आज पशुपालन के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे जिनकी एग्जाम में आने की संभावना है। चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक, जम्मू कश्मीर की प्रमुख भेड़ की प्रजाति कौन सी है? आंसर है गुरेज। क्वेश्चन नंबर दो, राजस्थान की प्रमुख भेड़ कौन सी है? आंसर है सोनादी। क्वेश्चन नंबर तीन, आंध्र प्रदेश में पाली जाने वाली भेड़ की प्रमुख प्रजाति कौन सी है? आंसर है साउथ डान। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चार, कुल दूध उत्पादन में भेड़ का दूध कितने प्रतिशत है? आंसर है चार पॉइंट पाँच प्रतिशत यानी साढ़े चार प्रतिशत। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पाँच, भारतीय अत्यंत शौक के साथ किसे पालते हैं? आंसर है भैंस को। क्वेश्चन नंबर छः, सबसे अधिक दूध देने वाली बकरी कौन सी है? आंसर है बीटल। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सात, कौन सी गाय की प्रजाति सबसे अधिक दुधारू है? आंसर है फ्रीजियन। क्वेश्चन नंबर आठ, गरीबों की गाय जानी जाती है? आंसर है बकरी। क्वेश्चन नंबर नौ, द्विउद्देशीय बकरी का नाम क्या है? आंसर है बर्बरी। क्वेश्चन नंबर दस, गाय के दूध में पानी की मात्रा कितनी होती है? आंसर है छियासी प्रतिशत। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह, भारतीय गाय का प्रतिवर्ष औसत उत्पादन कितना होता है? आंसर है तीन सौ नब्बे लीटर। क्वेश्चन नंबर बारह, अच्छी ऊन वाली भेड़ की प्रजाति है? आंसर है लोही। क्वेश्चन नंबर तेरह, खुरदरी ऊन वाली भेड़ की प्रजाति कौन सी है? आंसर है बीकानेरी। क्वेश्चन नंबर चौदह, कर्नाटक में पाई जाने वाली गाय की प्रजाति कौन सी है? आंसर है अमृत महल। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, किस देश में विश्व की अठारह प्रतिशत बकरियां पाली जाती हैं? आंसर है भारत। नेक्स्ट है, किस पशु का मांस खाने की दृष्टि से उत्तम माना जाता है? आंसर है बकरी। क्वेश्चन नंबर सत्रह, भारत में विश्व की कुल कितने प्रतिशत भैंस हैं? आंसर है चौवन प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर अठारह, कृष्णा घाटी जाति किसकी है? आंसर है गाय की। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, सुजाता किसकी जाति है? आंसर है गाय की। क्वेश्चन नंबर बीस, भेड़ के बच्चे को क्या कहते हैं? आंसर है मेमना। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इक्कीस, हरा चारा खाने वाले पशु के दूध में कौन सा विटामिन पाया जाता है? आंसर है विटामिन ए। क्वेश्चन नंबर बाईस, भारत में पशुधन से प्राप्त आय कुल आय का कितने प्रतिशत है? आंसर है अठारह प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर तेईस, भारत में मनुष्य और पशुओं का अनुपात क्या है? आंसर है दो अनुपात एक, यानी दो मनुष्य और एक पशु। क्वेश्चन नंबर चौबीस, किस जानवर की सबसे अधिक गर्भ अवधि होती है? आंसर है हथनी। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, गाय के झुंड को क्या कहते हैं? आंसर है हर्ड।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 26, गाय का गर्भकाल कितना होता है? आंसर है दो सौ बयासी दिन। क्वेश्चन नंबर 27, गाय के बच्चे का सींग रोधन कब करना चाहिए? आंसर है 30 दिन की आयु में। क्वेश्चन नंबर 28, पशु के बच्चे को गलघोटू टीका कब लगाना चाहिए? आंसर है 6 महीने की आयु में। क्वेश्चन नंबर 29, गाय को कितने समय में जेर डालनी चाहिए? आंसर है 3 से 4 घंटे में जेर डल जानी चाहिए। क्वेश्चन नंबर 30, भैंस की गर्भधारण की अवधि कितनी होती है? आंसर है 307 दिन। Thanks for watching. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करें और मेरी नए मेहमानों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपके पास एजुकेशन से रिलेटेड सभी जानकारी समय पर आती रहे। अब मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।